अपने देश के लिए वर्ल्ड कप में खेलना चाहता हूं 2019 का। ये ऐलान किया था yuvraj singh ने जब उनसे उनके फ्यूचर प्लान्स को लेकर सवाल किया गया था। team india के लिए वर्ल्ड कप खेलने की इच्छा सिक्सर किंग ने जताई और जब ये इच्छा पूरी नहीं हो पाई तो संन्यास युवराज ने ले लिया। नमस्कार, आप देख रहे हैं next9sports, मैं हूं आपके साथ मेघा। yuvraj singh के संन्यास की खबर ने उनके लाखों करोड़ों फैंस का दिल तोड़ दिया है। युवराज भले ही इस बात को अपना चुके हों कि अब क्रिकेट का मैदान भारतीय क्रिकेट टीम की तरफ से उन्हें नहीं बुला रहा। युवराज के दिल में भले ही इस बात को स्वीकार कर लिया हो कि अब शायद team india में उनकी जगह कभी नहीं बनेगी, चाहे वो कोई घरेलू सीरीज हो, घरेलू दौरा हो या इंटरनेशनल क्रिकेट हो, वर्ल्ड कप हो। इसलिए युवी ने यहाँ पर फाइनल कर दिया है कि वो संन्यास ले रहे हैं और युवी आईपीएल भी नहीं खेलेंगे 2020 का। 2019 के आईपीएल का दौर ही युवी के लिए इतना निराशाजनक रहा कि अब 2020 की आईपीएल खेलने की इच्छा उनके मन में नहीं है और ये आईपीएल भी युवराज नहीं खेलेंगे, ऐलान कर चुके हैं। आईपीएल से भी संन्यास ले लिया है और yuvraj singh के तमाम प्रशंसक फिलहाल निराश हैं क्योंकि दिल टूटा है युवराज के फैंस का भी। और ये जो दिल टूटने का दर्द है ये सोशल मीडिया पर गुस्सा बनकर सामने आया है। जी हाँ, युवराज के संन्यास वाले फैसले का सम्मान भले ही क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर से लेकर team india के कप्तान विराट कोहली ने किया हो, लेकिन युवराज के प्रशंसक इस फैसले को सही नहीं मान रहे। छह बॉलों पर छह छक्के मारकर एक ऐसा रिकॉर्ड युवी ने दर्ज कराया जो क्रिकेट के इतिहास में हमेशा जिंदा रहेगा। जब जब इस रिकॉर्ड का जिक्र किया जाएगा नाम yuvraj singh का जहन में आएगा। और आज की डेट में जब क्रिकेट जनता के दिल की धड़कन बन चुका है, yuvraj singh उस धड़कन का अहम हिस्सा है। मुंबई इंडियंस की ओर से जब आईपीएल में युवी को खेलने का मौका नहीं दिया जा रहा था, तब लगातार युवराज के फैंस कह रहे थे कि ये सारी की सारी गलती मुंबई इंडियंस के कप्तान रोहित शर्मा की है, जो yuvraj singh को खेलने का मौका नहीं दे रहे। और उसके बाद जब world cup 2019 के लिए 15 खिलाड़ियों का स्क्वाड फाइनल हुआ, उसकी अनाउंसमेंट हुई 15 अप्रैल को, तब भी युवी का नाम शामिल नहीं था, तो उनके प्रशंसकों का गुस्सा bcci पर फूट रहा था।
अब जो युवी ने खुद ही संन्यास का ऐलान कर दिया है तो युवराज के प्रशंसक इस बात को हजम नहीं कर पा रहे हैं। युवराज जिन्हें लेकर उनके फैंस कहते थे कि उनके अंदर का जोश मरा नहीं है, उम्र भले ही बढ़ गई हो लेकिन अनुभव का खजाना युवराज के पास है और ये खजाना उन्हें सबसे अलग बनाता है, युवराज को सबसे भारी बनाता है। लेकिन आज उन तमाम फैंस जिनकी जुबान पर युवराज की तारीफों के पुल बांधने के लिए हमेशा शब्द रहते थे, वो जुबान खामोश है, दिल में गुस्सा भी है, दिल में खूब सारी नम आंखों वाली भावनाएं भी हैं। युवराज को विदाई मैच तक नहीं उनके प्रशंसक खेलते हुए देख पाए और इसे लेकर निराशा सामने आ रही है। इसे लेकर सोशल मीडिया पर बवाल मच चुका है। तमाम बड़े जो क्रिकेटर्स हैं, पूर्व क्रिकेटर्स हैं, कोच रह चुके हैं, फिर चाहे वो किसी बाहरी टीम के क्यों ना हो, वो युवी को इतनी सक्सेसफुल जर्नी के लिए शुभकामनाएं दे रहे हैं और करियर की सेकेंड इनिंग के लिए शुभकामनाएं दे रहे हैं, बेस्ट ऑफ लक कह रहे हैं। युवी को प्रशंसक कह रहे हैं कि युवी तुमने ऐसा क्यों किया, क्यों हमारा दिल तोड़ा, क्यों इस तरीके से क्रिकेट से मुंह है मोड़ा। उन तमाम प्रशंसकों को हम यही कहेंगे कि युवी के फैसले का सम्मान कीजिए। भले ही थोड़ा मुश्किल है इस फैसले को मानना, लेकिन इस वक्त युवराज को हमारे और आपके जैसे तमाम लोगों की वेल विशेस की ज़रूरत है ताकि युवी अपने करियर में ये जो अगले पड़ाव पर पहुंचने के लिए तैयार हैं, वहां उन्हें खूब सारी कामयाबी मिले। पॉजिटिविटी के साथ युवी के फैसले को सम्मान देने की ज़रूरत है। फैंस का गुस्सा जो सोशल मीडिया पर फूट रहा है, जो फैंस कह रहे हैं कि ये नाटक है, युवी को ऐसा नहीं करना चाहिए था, युवी का दिल भी जानता है कि वो क्रिकेट खेलना चाहते हैं, खेलना चाहते हैं और उन्हें मौका मिल रहा है या नहीं, ये दो अलग-अलग बात हैं। इस बात में कोई दो राय नहीं है। क्रिकेट को लेकर युवी आईपीएल का फिनाले खेलना चाहते थे मुंबई इंडियंस की तरफ से, युवी WORLD CUP में team india की तरफ से खेलना चाहते थे, मगर अफसोस दोनों ही बार उन्हें मौके नहीं मिले। निराश होकर युवी ने आखिरकार संन्यास ले लिया और संन्यास लिया है। फैंस का गुस्सा सोशल मीडिया पर फूट रहा है। शायद ये गुस्सा एक तरीके से प्यार है युवी के खेल के लिए जो जनता युवी से करती है। अब आपकी क्या राय है युवी के संन्यास को लेकर? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताना बिल्कुल ना भूलें। लगातार जुड़े रहिए next9sports के साथ और रहिए अपडेटेड।